जय माता दी दोस्तों। देखिए, पिछले कुछ सालों से अगर आप देखें तो रिन्यूएबल एनर्जी टोटली फोकस में है। अदानी green की री रेटिंग हुई और ना जाने कितनी और कंपनियों की इस थीम पर री रेटिंग हुई। पॉकेट को भी green करा है इन्होंने, एनवायरनमेंट को भी green करा है। और अब एक आईपीओ आया है, आयनॉक्स green का आईपीओ आया है इकसठ से पैंसठ रुपए, सिक्सटी वन से सिक्सटी फाइव रुपीज़ के प्राइस बैंड में। फिफ्टीन रुपीज़ का ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। तेईस नवंबर, ट्वेंटी थर्ड नवंबर को इसकी लिस्टिंग है। अब देखिए, क्या ये लिस्टिंग के बाद आपके पोर्टफोलियो, आपके पॉकेट को green करेगा कि Red करेगा? मैं आपके सामने तर्क रख रहा हूँ, आप देखिए खुद डिसाइड कीजिए कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। पहली चीज़ तो क्या है, देखिए ग्रे मार्केट प्रीमियम को अपने दिमाग से, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से उड़न छू कर दो। आर पावर में भी था, कितनी कितनी कंपनियों से था, ग्रे मार्केट प्रीमियम कोई पैरामीटर नहीं है कि इसको देख के पैसा लगाया जाए। बेसिकली सबसे पहले तो आप ये समझें कि आयोनॉक्स green एनर्जी करती क्या है। बेसिकली ये wind power operation and maintenance services provider है। इसका 95% रेवेन्यू अपनी पेरेंट कंपनी आयोनॉक्स विंड से आता है। तो इसका फ्यूचर किस पर डिपेंड करता है? फ्यूचर डिपेंड करता है कि यार आयोनॉक्स विंड क्या कर रहा है उस पर इसका फ्यूचर डिपेंड करता है। अब अगर आप आयोनॉक्स विंड को देखें तो इसका आईपीओ आया था 2015 में, इसका आईपीओ आया था। देखिए ये रहा इसका चार्ट, 2015 में इसका आईपीओ आया, आईपीओ आया था इसका 315 से लेकर 325 के प्राइस बैंड में इसका आईपीओ आया था। ठीक है, लिस्टिंग लगभग अराउंड 400 रुपीज़ के अराउंड की लिस्टिंग हुई, 490 तक के stock गया, उसके बाद से कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड के अंदर है। आयनॉक्स green का आईपीओ आ रहा है तो एक पुल बैक देखने को मिल रहा है यहाँ पर। देखिए पुल बैक ही है, चार्ट्स के ऊपर देखें तो एक पुल बैक देखने को मिल रहा है और ये इसका चार्ट है। चार्ट अगर आप देखें तो बिल्कुल भी यहाँ पर चार्ट जो है इसका प्रॉमिसिंग नहीं है। चार्ट की हकीकत आपने अपने सामने देख ली। अब इसमें मोटी-मोटी बात समझने की क्या है कि आयनॉक्स विंड जो पेरेंट कंपनी है उसकी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 28% थी 2015 में, जो कि गिर के घट के 2022 में माइनस इलेवन परसेंट आ गई है। नेट लॉस है पिछले पाँच सालों में, रेवेन्यू भी घट रहे हैं। अब देखिए जस्टिफिकेशन हर चीज़ का होता है। मेरा मानना है कि देखिए हम भारत का मिडिल क्लास हैं और हमारे पैसे की ना कीमत है, है ना, सेफ्टी कम्स फर्स्ट। यार दूसरे अच्छे विकल्प उपलब्ध हैं, अगर आपने आईपीओ में लगाया है तो ग्रे मार्केट प्रीमियम है, मार्केट का सेंटीमेंट अच्छा है, ऊपर में बेचें, अच्छे खासे ब्लू चिप stock सस्ते मिल रहे हैं यार, किसी में भी लगा दो और नया खरीदना चाहते हो तो दूसरे अच्छे विकल्प हैं मेरी राय में तो वहाँ पे निवेश करना चाहिए और ये हरे और लाल के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, अपनी <laughs> सेफ्टी को मद्देनज़र रखना चाहिए। तो ब्लू चिप stock में मेरी तो राय है ब्लू चिप stock में जाएं। तो देखिए कैसा लगा आपको ये वीडियो, कैसा लगा मेरा ये मतलब कि एनालिसिस, अपना कमेंट करके ज़रूर share कीजिएगा और अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिए। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और share कीजिए, और अगर आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.